कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने जो है zero size से जो है एक साल के बेबी के लिए जो है एक हम कैप किस तरह से बनाएँगे वो बताने जा रही हूँ। जिसके लिए जो मैंने ये देखिए दो कपड़े लिए हुए हैं, जिसमें जो इस इनकी जो आप देख सकते हैं इसकी चौड़ाई जो कम से कम कितनी है ये देख देख सकते हैं आप इसमें। इसमें ये देखिए एक तरफ से जो है पूरा ये देखिए यहाँ पर जो है तेईस इंच है और यहाँ पर ऊपर को जो है लंबाई में आप देख सकते हैं लंबाई में ग्यारह इंच है। कितना है? ग्यारह इंच है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कट भी लगा हुआ क्योंकि मैंने कट पीस ही लिया हुआ है। अब हम इस इसमें किस तरह से कटिंग करेंगे, सबसे पहले हम इन दोनों कपड़ों को जो है डबल लहर में अच्छे से बिछा देंगे। बाहर के लिए हमने वेलवेट का कपड़ा लिया हुआ है ताकि हमारी कैप जो है बिल्कुल फैंसी ही लगे। इस तरह से हमने इसमें जो है डबल लहर में कपड़े को डाल दिया। अब आप देख सकते हैं इसमें जो ये हमारी जो है यहाँ पर ये बंद साइड है और ये तीनों खुली साइड है। अब यहाँ से एक साइड से जो हमने ये देखिए यहाँ से जहाँ से खुली साइड है यहाँ से हमने जो है कम से कम दो इंच, ये देखिए ये हमारी खुली साइड है और यहाँ से हमने ये देखिए दो इंच की दो इंच पर मार्क लगा दिया। और यहाँ से हम अब हमने किस तरह से जो इसमें हल्की सी इस तरह से गोलाई की शेप डालनी है, जहाँ पर ये आप देख सकते हैं कट है ये बिल्कुल इसमें इस तरह से डालें, मतलब यहाँ से हमारा कम से कम दो इंच से एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए। यहाँ से इस तरह से गोलाई देनी है, नहीं पे बिल्कुल ऐसा दे दिया हमारी गोलाई, बिल्कुल हल्की हल्की गोलाई इसमें डालनी है। इस तरह से हमने इसमें जो है गोलाई की शेप दे देनी है। ये हमने इसमें जो है गोलाई की शेप दे दी। अब हमने क्या करना है, अब हमने जो इसमें जो है एक कप पीस, ये देखिए ये पीस लिया हुआ हमने जो कम से कम जो है चौड़ाई में ये देखिए चार इंच है और लंबाई में साढ़े बारह इंच है। ओके, दूसरा भी सेम उसी तरह का है, ये भी सेम उसी तरह का इतना ही है, लेकिन इसमें हमने जो है जो चौड़ाई है इसमें कम, हमने चौड़ाई जो है दो इंच ली हुई है। ये देखिए इसमें जो है ढाई इंच जो इसमें चौड़ाई ली हुई है और इसमें जो है हमने चार इंच ली हुई है, क्योंकि जो ये वाला ये वाला हिस्सा ये हमारा नीचे के पार्ट में लगेगा, जो हमारा यहाँ पर नीचे जहाँ पर कन पट्टी की तरफ, और जो ये वाला है ये हमारा ऊपर जो है फोरहेड सिर के पास लगेगा। अब हमने जो ये देखिए ये देखिए ये कपड़ा लिया हुआ है चौड़ाई में जो है चौड़ाई में ये देखिए हम हमने जो है दो इंच लिया हुआ है और इसकी लंबाई जो है हमारे जो है ये देखिए लंबाई जो इसमें जो छब्बीस इंच है। आप कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं क्योंकि ये इसकी हमने डोरी बनानी। अब सबसे पहले हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने जो है इस कपड़े को जो पूरे को जो इसमें एक सिलाई डाल देनी है ताकि हमारा कपड़ा इधर उधर को खिसके नहीं। आप जो ये ये वाला गर्म है तो इसको आप इस तरह से इस तरह से लगाएंगे।
पहले चारों राउंड में सिलाई डाल देंगे। आप देख सकते हैं हमने पूरे में इसमें जो है सिलाई डाल दी है और जो हमारे पास इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा बढ़ गया है उसकी हम इसमें कटिंग कर देंगे, क्योंकि ये वेलवेट का कपड़ा है तो ये घटता बढ़ता रहता है क्योंकि ये स्टिचेबल होता है। मैं आपको इस तरीके से जो है कैप बनानी बताने जा रही हूँ जिसमें जो आप इसको जो है छोटे न्यू बॉर्न बेबी के को भी पहना सकते हैं और एक साल के बेबी तक भी, क्योंकि ये इस तरीके से कैप बनेगी कि ये दोनों बेबी के लिए हो जाएगा। और हमारे पास जो डोरी है, डोरी के लिए हम किस तरह से कपड़ा लगाएंगे, डोरी के लिए हम इस तरह से शुरू से इस तरह से फोल्ड करेंगे और इस तरह से इसके ऊपर से हम इस तरह से डोरी में इस तरह से हम इसमें सिलाई डाल देंगे। इस तरह से पूरी डोरी को इस तरह से स्टिच कर देंगे। अब हमने क्या करना है, अब हमने जो ये हमारा जो है पीछे का है और ये फ्रंट का है, ये सारा राउंड वाला, तो हमने किस तरह से इसमें सबसे पहले इसमें जो हमने ये हमारा जो है ये हमारा मिड पॉइंट आ गया, यहाँ पर हमने हल्का सा कट लगा देना है। ओके, अब हमारे पास जो है ये, ये जो ज़्यादा वाला चार वाला है ये हमारा जो है फ्रंट का है, फोर हेड का है, तो इसमें भी हमने दोनों साइड से जो है हल्के हल्के कट लगा देने हैं। इस तरह से दोनों को पहले डबल किया और इस तरह से इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा है उसकी भी हमने कटिंग कर देनी है, बाद में सिलवट आ सकती है। और इसमें अभी हमारा ये जो मिड पॉइंट है यहाँ पर भी हमने कट लगा देना है, ये हमने इसमें कट लगा दिया। अब हम किस तरह से स्टिच करेंगे, सबसे पहले ये देखिए इस तरह से ये हमारी राइट साइड है, ठीक है। अब हमारे पास जो ये वाली है ये देखिए इसमें हमने जो है ये वाली साइड लेनी, किस तरह, ये हमारी राइट साइड है ना, ये देखिए, और जो ये वाली है इसमें जो हमने ये उल्टी लेनी किस तरह से, ये देखिए यहाँ पर ये, ये भी हमारी उल्टी है और इसमें इस तरह से इसमें उल्टा रखना है। इस तरह से हल्का सा यहाँ पर हमने स्टिच कर देना, हल्का सा। किस तरह से स्टिच करना है, यहाँ पर एक इस तरह से प्लेट डाल देनी है इस तरह से, और इस तरह से इसे हम सबसे पहले यहाँ पर स्टिच कर देते हैं। ओके, और फिर दूसरी साइड से सेम इसी तरह से प्लेटें डालनी है। कहाँ तक, देखिए कितना सारा एरिया है, सारा एरिया हमने इसी में कवर करना है। ओके, इस तरह से हमने देखिए इसमें प्लेट से डाल दिए सारे में, और यहाँ से आप देख सकते हैं पूरे दो इंच की गैदरिंग में हमने कोई प्लेट्स नहीं डाली है और ये इसमें पूरे में डाली हुई। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें जो इस तरह से इसे यहाँ से हल्का सा फोल्ड करेंगे और इस तरह से इसके ऊपर से पूरे में हम इस तरह से इसके ऊपर से हम सिलाई डाल देंगे। इससे जो इसकी फिनिशिंग परफेक्ट आ जाएगी और हमारी जो प्लेट है अंदर इस तरह से इसके अंदर छिप जाएगी। और ये देखिए फ्रंट की कैप इस तरह से हमारी रेडी हो चुकी है। अब हमारे बैक में भी हम जो है इस तरह से इसका जो हमारा ये देखिए इसमें मिड पॉइंट है, वहाँ पर हमने इस तरह से इसमें भी हल्का सा कट लगाना है इस तरह से, और इसी तरह इसमें भी वही कट लगा देना है। और इसे भी हम ये देखिए उल्टे सीधे का ध्यान रखना है। ये हमारी उल्टी साइड है, ये हमारी सीधी साइड है, इसका विशेष ध्यान रखना है। अगर हम गलती से भी इस तरह से लगाएंगे तो ये हमारा उल्टा हो जाएगा, इसलिए हमें उल्टे सीधे का इसमें विशेष ध्यान रखना है। इस तरह से इसमें भी हम सेम वही प्लेटें यहाँ से यहाँ तक पूरे में डालेंगे। आप देख सकते हैं बड़ी ही सुंदर हमारी जो है कैप रेडी हो चुकी है। अब हम इसमें क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पर भी हमने सेम वही प्लेटें डाल दी है। इसमें फ़र्क यह होगा कि यहाँ पर जो है हम इसमें जो है डोरी भी डालेंगे और दूसरी साइड डोरी नहीं होगी। अब इसमें जो है डोरी भी डाल सकते हैं दूसरी साइड इसे टाइट करने के लिए, लेकिन हमने इसमें हमारे जो परफेक्ट रहेगा, ये देखिए यहाँ से हमने इस तरह से इसको डोरी को ऐड करना है इसमें, और ये देखिए इसी तरह से इसे रखना है डोरी को, बाद में भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से हमने इसके ऊपर से अब इसमें सेम इसी तरह से सिलाई डालनी है जिस तरह से हमने आगे के पार्ट में सिलाई डाली थी। इस तरह से आप देख सकते हैं कितनी सुंदर कैप हमारी बन गई। यहाँ पर हमने डबल सिलाई डाल देनी है। और देखिए ये पूरे एक साल के बेबी को भी बिल्कुल इजी तरीके से आ जाएगी, क्योंकि हम इसे इस तरह से यहाँ से भी, और आप zero size की किस तरह से आएगी, देखिए यहाँ से हम इस तरह से इसे इकट्ठा कर देंगे तो ये देखिए पूरे zero size के बेबी के लिए भी बिल्कुल ईजिली आ जाएगी। और इसमें अंदर से हमने गर्म कपड़ा लगाया हुआ है, बाहर से इसकी लुक कितनी सुंदर आई हुई है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि मैं नेक्स्ट टाइम आपको इससे भी और अच्छी वीडियो शेयर कर सकूं। Thank you for watching me.